खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाईए और ABP News को सब्सक्राइब कीज़े। अगर मैं आपसे कहूँ इन्होंने एक अच्छा काम कौन सा किया आप इनका विरोध खूब करते हैं लेकिन विरोधी को भी एक काम को अच्छा लगा होगा वो कौन सा है। इसके पहले कि मैं एक अच्छे काम का उले करूँ जरूर करूँगा मुझे एक काम बहुत अच्छा लगा है वो बताऊँगा पर भूमिका के रूप में ये कहूँगा कि ये एक वर्ष निराशा और हताशा के इसलिए रहे क्योंकि कि 36 गड़क के बारे में कोई द्रिष्टी, कोई सोच इसे आगे ले जाने के लिए यहां के संसाधनों का प्रयोग यहां के लोगों के लिए उनके हित में करने के लिए कोई द्रिष्टी या कोई सोच हमारे मुख्यमंत्री या हमारी सरकार ने लोगों के सामने प्रस्तुत नहीं किया है और ये घोर निराशा जनक स्थिती है सबसे पहले राज चलाना है तो एक विजन होनी चाहिए जो पुरातन काल से बाबा आदम काल से हमारे पूरवज करते आए हैं उससे आगे बढ़े ही नहीं, और एक अच्छा काम बता दूँ, वो है कि इन्हों ने एक साल, जो लास्ट इयर है, उसमें धान का समर्थन मोल्य पचीस सर रुपय घोशित किया, पचीस सर रुपय में खरीदा, उससे ना किवल किसानों की आमदनी बढ़ी, पर चूंके परशेजिंग पावर उनका बढ़ गया, तो व्यपार के हर छेत्र में उन्नती हुई, और जैसा पूरे देश में कहा जाता है कि मंदी का बड़ा असर हुआ, नोडबंदी का असर हुआ, जी एस्टी का हुआ, हमारे यहां भी हुआ है, हमारे यहां भी छोटे व् पारी, बड़े वेपारी, छोटे उद्योगपती, यह बहुत परिशान हैं आज भी, पर अपेक्स तया, सापेक्स रूप से धान खरी दी एक ऐसा काम है, जिसकी मैं प्रशंचा कर सकता हूँ, जी एक बात तो आपको लगा कि इनोंने अच्छा काम किया, पर निजी रूप आप से इनका पहले से 36 का अंकड़ा रहा, यानि आपके बेटे को जेल भिजवा दिया गया, देखे, इन बातों में मैं नहीं पढ़ना चाहता, इसका फैसला तो जनता करती है कि कौन सा काम ठिक किया, कौन सा काम नहीं किया, मेरे बेटे को जेल भेजा, बिना किसी आपरादर में हाई कोट ने लिखा कि एक भी सेक्षन जो उसके उपर लगाई गए धी धाराएं, वो बनता ही नहीं है अपराद, पर उसे मैं बुरा नहीं मानता, राजनीती में शाम, दाम, धंड, भेद, सब कुछ करना चाहिए, वो मुख्यमंतरी ने किया, उसको मैं मगर रूप से जो चटिस गड़जे से प्रदेश, जिसमें संसाधनों की कमी ही नहीं है, हीरा, सोना, कुला, लोہ, सीमेंट, बाकसाइट, सब कुछ है, वहां हमको ये सरकार कहां तक ले जाने वाली है, कैसे ले जाने वाली है, किस रास्ते पर ले जाने वाली है, ये सोच बिल्कुल नहीं दिखता अब जोगी जी मैं आपको इतने समय से जानता हूँ अब मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूँ और ये जो आपने कहा उसी से निकला हुआ सवाल है आप कह रहे हैं कि राजनीती में साम दाम डंड भेट सब चायज है मैं आपसे पूछ रहा हूँ आप इसमें कितने माहिर या नाकारा हैं मैं और ये जड़ा एक दम बिल्कुल दिल पे हाथ रखके जवाब दीए मैं बिल्कुल साब कहूंगा कि राजनीती में हूँ तो मैं भी जानता हूँ कि राजनीती में सफल होना है तो शाम, दाम, धंड, भेद सब रास्ते अक्तियार करने चाहिए मैंने भी सब रास्ते अक्तियार किये हैं इसे स्विकार करने में मुझे कोई दिक्कत नहीं है पर सब रास्ते अक्तियार जरूर करने चाहिए पर अंत में ये लक्ष होना चाहिए कि इस से प्रदेश को फाइदा होना चाहिए पर मैं तो ये कह रहा हूँ जोगी जी कि आपने सब रास्ते अक्तार किये और उसके बावजूद आप पहले मुख्यमंत्री होने के बावजूद आप आज कहीं नहीं है इसका मतलब आप इस मामले में भी नाकारा रहे क्या आप ये भी सुईकार करेंगे मैं ये नहीं मानता कि मैं आज कहीं नहीं हूँ मैं ये मानता हूँ बड़ी विनम्रता के साथ ही कहना चाहूँगा कि छतिस गड़ के सबसे ज़्यादा जनाधार वाले निताओं में यहां कभी नई पाटी सफ़ल नहीं हुई थी, विद्याचिराण जी ने बनाई, ताराचंट रहू जिने बनाई, अनेका नोगों ने बनाई पर कभी वो सफ़ल नहीं हुए, मैं नई पाटी बनाई, केवल दो महने का समय मिला मुझे, चुनाव चिन चुनाव आयोग ने नहीं दिया उनका नियम है केवल दो महिने पहले चुनाव चिन न मिला उसके बाद भी हम 14-15 परसेंट वोट लेकर साथ लोग विधान सभा में हैं और मैं इसको बड़ी सफलता इसलिए मानता हूं कि विद्या चनन जी शुकल जैसा विक्त उन्होंने पार्टी बनाई और उनको सिंबल का नुकसान नहीं हुआ क्योंकि उन्होंने राकपा का सिंबल ले लिया था हमने तो नया सिंबल लिया दो महने पहले मिला हमें ए बड़ा नुकसान हुआ कि जो लोग हमें वोट दे रहे थे उनको ये सम्झा दिया जया कि 35 साल प्रचार किया, उस पार्टी से मुझे अलग, आज भी लोग स्विकार नहीं करते हैं, अभी चितरकूट के चुनाव में गया था, तो एक बड़े बुजूर्ग ने मुझसे थोड़ी से शाराप कुई हुए थे, हमारे आदिवासी भाई थे, जगड़ा कर लिया, कि तो अगर मैं कहूं कि सामधाम डंडेट जो आपने लगा है, वो कुछ तो काम कर रहा है, थोड़ा काम कर रहा है, पर जाता नहीं, पर मैं आप से ये तो इसका आप परिणाम देखेगा, ये तो इसी समय आ जाता, अगर भाजपा फुस नहीं होती तो, ब्रिज मोहन जी की पार्टी पंदरा सीट पर आ जाईगी, ये कोई सोची नहीं रहा था, पंदरा साल तक राज्य किया, और नब्बे में पंदरा सीट लाईगी, अगर ये तीस सीट भी लाते, तो हमारे बिना ना कांग्रेस की सरकार बनती ना भाजपा की. तो ये तो कांग्रेस की नेता कह रहे हैं, जोगी जी, कि कांग्रेस अगर जीती है, उसकी जो बंपर जीत हुई है, उसकी एक बड़ी वजए ये भी है, कि आप वहां से गए, तब वो वहां आई सत्ता पर. देखें, ये कहने की बात है, इस बार जो जीत हुई है, किसी सड़क चलते आदमी से आप पुछ लिजे, ये जीत इसलिए हुई, कि 15 साल डाक्टर रमन सिंगी की सरकार से लोग इतने ठक गए थे, इतने निराश हो गए थे, कि नेगेटिव वोट हुआ, कि इस सरकार के खिलाफ हमको वोट देना है, और खिलाफ वोट उन्होंने एक तरफ दे दिया, उसमें अजीद योगी के रहने या नही रहने, मैं रहता भी तो यही स्थिति होती, मैं नहीं रहा तो भी यही इस्तिती है वो रहने या नहीं रहें का प्रभाव नहीं हुआ पंदरा साल के कुशाशन दुशाशन या जो भी कहें उसका जो समगर रूप से प्रभाव पड़ा उसके कारण ऐसा परिणाम आया राइपूर के अगर आप पत्रकारों से बात करें तो हम लोग दिली से आ हैं राइपूर के पत्रकारों से बात कर रहे हैं तो कोई अगर कहे कि साथ में पांच लोग ऐसे हैं, तो उसका सोचना गलत है, केवल मैं सारुजनिक रूप से सुविकार करता हूं, कि केवल एक हमारे विधायक, शिरी देव उरत सिंग, जो कई पीडियों से विधायक, सांसद, उनका परिवार कांग्रेस से रहा है, उनका साफ्ट कार्नर कांग्रेस के प्रती है, केवल एक का, उनके संग और कोई दूसरा नहीं है, आपके बारे में भी सवाल है मेरे पास, पर मैं उससे पहले जानना चाहता हूं, कि ये जो आपकी पार्टी है, उसके आज उसके अस्तित्व का मतलब क्या है, क्यों है ये पार करने की सोचें, देखें, पूरे देश का चेत्र देखिए, हर प्रदेश में केवल राजिस्तान, मद्य प्रदेश और गुजरात को छोड़कर, हर प्रदेश में, हर यूनियन टेरिक्री में, एक चेत्री पार्टी प्रभावशाली रूप से स्थापित हो गई है, ये प्रशन बहुत अच्छा है, तो थोड़ा से लंबा उत्तर देना चाहूंगा, भारत का इतिहास देखिए, भारत हमेशा आंचलिक्ता से प्रभावित रहा है, हम जब आजाद हुए तब भी 565 राजवाले अलग-अलग थे, जिनको सरदार पटेल और मेनन साब ने मिला तो भारत में विविधता इतनी जादा है, आंचलिक्ता इतनी जादा है, छेतरीता इतनी जादा है, कि कोई भी राज्य ऐसा नहीं रहेगा, केवल तीन बचे हैं, सब जगा हो गए, बंगाल विमंता आ गई, उलिसा में नविल पत्ना है का गई, DMK, ADM के तो पुराने चले हैं, वाई असार रेड़ी का ललका जंगन रेड़ी आंधरा में आजया, केसी आर तिलंगाना में आजया, आप हर प्रदेश देख लीजे, हर प्रदेश में वहां की छेतरीता ने वहां के लोगों को प्रभावित किया है, और इसका मुख्य कारण ही है, कि कोई नहीं चाहत कि एक हजार किलो मीटर दूर दिली से उनके फैसले हो, हर चतिजगार का नागरी की चाहता है कि हमारा फैसला दिली से नहीं होना चाहिए, रायपुर से होना चाहिए, और दोनों राष्टी पार्टियों के फैसले, छोटे से छोटे फैसले, यह चोटा सा टिकेट होगा यह जो दूर से नियंत्रन करने की भावना है, वो लोगों को पसंद नहीं है, और हर राज्य में छेत्री पार्टी मजबूत हुई है, और मैंने यहीं जेत्री दल की यही कोशिश रहती है, आप नाम ले रहे हैं ममता बैने जी का, आप नाम ले रहे हैं नवीन पटनाय का, आ आपके दिल में तमना है ऐसा बनने की, पर जोगी जी मुश्किल तो यह है कि आप ही पर सवाल उटते हैं, यह पूछा जा रहा है कि आप सतनामी शिडूल कास्ट हैं, कि आप शिडूल ट्राइब हैं, आपके खिलाफ केस है, आप हाई कोट में गए वहां से भी आपको कोई मदद नहीं मिली, अगर आप इसी छवी लेकर जाएंगे, इस तरह के केसिस लेकर जाएंगे, तो आप कैसे जनता में उम्मीद बांदेंगे, कैसे जनता समझेगे कि यह आदमी जो कह रहे हैं, ओस ही कह रहे हैं, देखे, जब कुछ नहीं मिला मेरे खिला, मेरे इस 35 साल के स मेरे उपर एक भी उंगली भ्रस्ताचार की या गलत काम की नहीं उठी जब लोगों ने ये देखा कि इसके बारे में कुछ नहीं कह सकते हैं तो यो जब तक मैं IPS IS में रहा किसी ने मेरे जाती का प्रश्न नहीं उठाया जिस साल मैं सन 86 में राजनीती में आया उसी साल पहला केस दायर गुआ और 86 से लेके अभी तक मैं सोचता हूँ अयोध्या के बाद मेरा प्रक्रण देश का सबसे पुराना प्रक्रण है 43-44 साल हो गए चार बार हाई कोट के दो बार सुप्रीम कोट के फैसले मेरे पक्ष में आ चुके हैं पर कोई ना कोई नया बाहर मनना बना कर ये प्रश्न उठाया जाता मैं केवल एक बात कहना चाहता हूँ जिसको भी मेरे जाती के बारे में संदे है उसको मैं निमंत्रान देता हूँ मै मैं किराया दे दूंगा, आपको भी किराया दे दूंगा, आपके लिए गाड़ी का इंतजाम कर दूंगा, जोगी सार गाओं चले जाई, जहां से मेरे पूरवज हैं, जहां से मैं हूँ, वहां अगर एक भी आजमी ये बोल दे, कि मैं उनका नहीं हूँ, तो मैं राजनीती को तेयार हूं और मैं यह कहता हूं कि किसी की जाती का फैसला रायपुर से और दिल्ली से और भौपाल से क्यों होगा आपकी क्या जाती है यह जानने के लिए दिवां की क्या जाती है यह जानने के लिए हमको दिवां के दाओ जाना चाहिए दिवां के निश्टेदारों से ब कि मैं आदिवासी हम पर हर भार कोई नग नए बहाने से क्योंकि मेरे उपर कोई दूसर आरोप चिनातीक साथ कहता हूं लगा ही नहीं सकता हूं कभी किसी महाने से कभी मैं चुनाओ लडता हूं तो चुनाओ याचिका मी ये प्रश्ट लगा देते हैं जोगी जी आप मुख्य मंत्री रहे, आप सामदाम डंड बेट की बात करते हैं खुल कर, फिर भी ये मामला आपके साथ चिपका हुआ है, आप ये भी मान रहे हैं। मैं तो लड़ा इतने साल, और वकीलों के फीस में करोडों रुपए खर्च भी हो गए, और उसको भी लड़ना पड़ेगा। तो मेरी जाती बता दी जाए, देश में भारत में एग भी ऐसा विक्ति नहीं है, जिसकी जाती नहीं हो। आज की स्थिती में भारत में के वाल अजीत जोगी ऐसा विक्ति है, जिसकी जाती ही नहीं है। कि आगर आदिवासी नहीं हैं तो फलानी जाती है। आपने कहा सत्तामी मैं साहर शिक्वार कर लो, मेरे को मेरे पूरोजयों का बता दीजे। मेरे जादा कौन थे, पर जादा कौन थे, उनके पिता जी कौन थे, आप मुझे कोई ब्राम्हन कह दे, कोई छत्री कह दे, कोई वैश कह दे, कोई शूद्र कह दे, कुछ तो कहे। ऐसा कैसा हो सकता है कि अजीत योगी कि जाती है नहीं। चलिए, आगे चलें, राजनीती की तरफ देखें, तो यह जो नागरीकता वाला बिल है, उस पर आपकी क्या राय है। देखें, मैंने तो इस्टेंड ले लिया है, मेरी पार्टी ने स्टेंड ले लिया है, कि हम इसका विरोध करते हैं। मैं इसका विरोध एक दूसरे परिवेश्म करता हूं, जिस परिवेश्म दूसरे लोग उने नहीं किया। मैं यह मानता हूँ कि कोई भी कानून, चाहे जितना अच्छा कानून हो, तब तक उसको सही कानून नहीं कहा जा सकता, जब तक उस कानून को जन सामान्य स्विकार ना करे। यह एक ऐसा कानून है, हो सकता है, जो कारण बता जा रहे हैं, उसके कारण यह अच्छा कानून हो, पर भारत के जन सामान्य में, सब जगा, गाउं में मैं गाउं से अभी आया हूँ, गाउं में भी, शेहरों में भी, पूरे भारत में एक बात फैल गई है, कि यह कानून गलत इस कानून के कारण हमारे अलब संख्यकों अर्थात बुसल्मानों के साथ अन्याय हो रहा है। ये लोगों के दिल में बात जम गई है। और जब कोई बात लोगों के दिल में जम जाती है। कानून अच्छा हो सकता है। हो सकता है कानून में मुसलिम भाईयों के प्रती कोई वेद्भाव ना हो पर एक जन समाने ने माल लिया है कि इस कानून से वेद्भाव हो रहा है और विशेशकर जो हमारी नई पिढ़ी है जो छात्र हैं नौजवान हैं वो इससे बहुत उग्र हैं अगर मैं आपसे सवाल प अगर आपको मौका मिले और आपकी पार्टी का मर्जर अगर बीजेपी से होने की बात हो और कॉंग्रेस से होने की बात हो तो आप क्या चुनेंगे दोनों में से कोई नहीं आपने छोटा उत्तर माना पर आपने समय लिया थोड़ा दोनों में से कोई नहीं दोनों में से कोई नहीं चेतरी पार्टी मैंने बनाई क्यों कांग्रेस में क्या मैं खुश नहीं था कांग्रेस में मैंने जब कांग्रेस चोड़ी तो कांग्रेस कार जो कांग्रेस के नीती निर्धानन करती है, जिसमें 20 लोग होते हैं, उसका मैं सदत से अनावरत बना रहा, तो मुझे वहां संबान की कमी नहीं थी, मुझे वहां आउसर की कमी नहीं थी, मुझे मेरा आज भी वैसा संबन्ध है जो गांधी नेरु परिवार से परिवारिक संबन्ध है आज भी मैं मिलता रहता हूँ बाग करते हैं वो भी बाग करते हैं इन सब के बावजूद मैंने कांगरेस के छोड़ी क्योंकि मेरा ये निशकर्ष निकला कि 36 गड़ जैसे प्रदेश को अगर आगे ले जाना है तो छेतरी पार्टी बनानी चाहिए जो केवल 36 गड़ के इंदरित मीतियां बना सकें योजनाय बना सकें तो दिल मिलेगा परदल नहीं अजी जोगी बहुत बहुत धन्यवाद आपने सारे सवालों के सीधे-सीधे जवाब दिये तेड़े मेड़े सवालों पर भी आपने करीब-करीब सीधे-सीधे जवाब दिये ABP News पर जारी है शिकर्ष अमेलन 36 गड़ ये तो दिबाम जी की आदत है मैं आपको 30 साल से जानता हूँ आप तेड़े सवाल जब मैं प्रवक्ता था संतान्वे अंठान्वे से लेकर 2000 तक तब भी आप तेड़े सवाल करते थे और तब भी मैं आपका सीधा जवाब दिया था आज भी आपने वही किया और इसी करन आपकी और मेरी मित्रता से दो बनीद ती दन्यवा ती दन्यवा ती दन्यवा Thank you